नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sai Family Doctor में। दोस्तों, आज हम क्लैरिनोवा ड्राई सिरप के बारे में विस्तार से जानेंगे। क्लैरिनोवा सिरप का इस्तेमाल कहाँ होता है, बच्चों की किन बीमारियों में इसका इस्तेमाल होता है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, इसका डोसेज और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इन सारी बातों को हम विस्तार से जानेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। पहले हम इसके मैन्युफैक्चरर, प्राइस और पैकिंग की बात करेंगे। क्लैरिनोवा सिरप को मैनकाइंड फार्मा ने बनाया है। थर्टी एम एल के पैकिंग में ये अवेलेबल होती है। ये एक ड्राई सिरप है जो पाउडर फॉर्म में होती है, जिसे थर्टी एम एल स्टराइल वाटर में डिजोल्व करके बनाया जाता है। स्टराइल वाटर आपको ड्राई सिरप बॉटल के साथ ही कार्टून में होती है, जिसे आपको मिक्स करके सिरप बना लेना होता है। अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो इसकी जो कॉस्ट है वो वन हंड्रेड एंड फोर्टी सिक्स रुपीज़ है। क्लैरिनोवा सिरप आपको सभी मेडिकल शॉप्स में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। अब हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करेंगे। क्लैरिनोवा सिरप में क्लैरिथ्रोमाइसिन 125 mg की मात्रा में होता है। क्लैरिथ्रोमाइसिन एक एंटीबायोटिक है जिसका समावेश मैक्रोलाइड ग्रुप में होता है। क्लैरिथ्रोमाइसिन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में करते हैं, जैसे Haemophilus influenza, Streptococcus pneumonia, Mycoplasma pneumonia, Staphylococcus aureus और माइकोबैक्टीरियम एवियम। क्लैरिथ्रोमाइसिन बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोकता है और बैक्टीरिया से हुए इन्फेक्शन को कम करता है। अगर हम क्लैरिनोवा सिरप के यूजेस की बात करें तो इसका उपयोग निमोनिया में, जहां फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है, ब्रोंकाइटिस में, जहां फेफड़ों की फेफड़ों को जोड़ने वाली ट्यूब्स में इन्फेक्शन होता है, और कान के, साइनस के, स्किन के और थ्रोट के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में क्लैरिनोवा सिरप का उपयोग किया जाता है। क्लैरिनोवा सिरप वायरस से होने वाले इन्फेक्शंस में, जैसे कोल्ड या फिर फ्लू में, ज़्यादा प्रभावी नहीं होता। अगर हम इसके डोसेज की बात करें तो दिन में दो बार पाँच एम एल की मात्रा में खाने के बाद आप इसे दे सकते हैं। क्लैरिनोवा सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे diarrhoea, stomach pain, headache, nausea, vomiting और वीकनेस। इसलिए दोस्तों, क्लैरिनोवा सिरप का इस्तेमाल आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही करें। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।